आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न इस प्रकार से है, कहता है कि ब्रोमोबेंजीन से बेंजोइक अम्ल किस प्रकार बनाएँगे। हमें दोस्तों बताना है कि हम ब्रोमोबेंजीन से बेंजोइक अम्ल किस प्रकार बनाएँगे। ब्रोमोबेंजीन होता है दोस्तों, बेंजीन वलय के ऊपर अगर बी आर लगा दें तो ब्रोमोबेंजीन होता है। बेंजोइक अम्ल दोस्तों उसी बेंजीन वलय के ऊपर अगर सी डबल ओ एच समूह लगा होता है दोस्तों तो उसे हम बेंजोइक अम्ल कहते हैं। ठीक है, तो हम बात करते हैं अपने उत्तर की और कोशिश करते हैं समझने की दोस्तों कि ब्रोमोबेंजीन से हम बेंजोइक अम्ल किस प्रकार बनाएँगे। तो बात करते हैं ब्रोमोबेंजीन की दोस्तों। ठीक है, ब्रोमोबेंजीन मतलब दोस्तों एक बेंजीन वाला इस प्रकार से और उस पर बी आर लगा हो तो इसे भी ब्रोमोबेंजीन कहते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें बेंजोइक अम्ल की दोस्तों तो हमारा बेंजीन वलय होता है और इस पर अगर सी डबल बंद ओ एच समूह लगा हो तो ये बेंजोइक अम्ल होता है। हमें ब्रोमोबेंजीन से बेंजोइक अम्ल बनाना है, किस प्रकार बनाएँगे। तो दोस्तों ब्रोमोबेंजीन से बेंजोइक अम्ल बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों जो हमारा ब्रोमोबेंजीन होता है, अगर हम इसकी क्या दोस्तों बी यू एल आई से करा दें दोस्तों, ब्यूटाइल लिथियम इसका नाम होता है, मतलब C S three C S two C S two C S two L I. ठीक है दोस्तों, ये इसके बराबर होता है मेथड प्रोब्यूट मतलब ब्यूटाइल लिथियम। जब इसकी क्रिया होती है तो यहाँ पर दोस्तों ऋणायन होता है, यहाँ पर धनायन, क्योंकि ये धातु होती है तो इसलिए इस पर धनायन होता है। ये ऋणायन दोस्तों यहाँ पर जो इस बी आर का दोस्तों इस सिग्मा बंध के साथ यहाँ पर जो सिग्मा स्टार दोस्तों यहाँ पर कक्षक होता है, इस ये माइनस इस कक्षक में क्रिया करता है और इसको यहाँ पर बी आर को ले लेता है और बन जाता है यहाँ पर दोस्तों इस बेंजीन वलय के ऊपर यहाँ एल आई जुड़ जाता है, क्योंकि यहाँ पर माइनस माइनस के साथ एल आई प्लस प्लस में दोस्तों C S three C S two C S two C S two और उसके साथ बी आर जुड़ जाता है, ये यौगिक बनता है। अब दोस्तों जो हमारा ये यौगिक मिला है दोस्तों, ठीक है, अब अगर हम यहाँ पर दोस्तों सी डबल बंदो डबल बंदो मतलब सी ओ टू को डाल देते हैं और एच प्लस को डाल देते हैं तो यहाँ पर जो माइनस आता है इस पर प्लस आता है दोस्तों, वो माइनस आता है इस कार्बन पर क्रिया करके इसको खोल देता है, तो बन जाता है हमारा यहाँ पर दोस्तों सी एक डबल बंदो जुड़ा रहता है, एक ओ माइनस, और जो एच प्लस पड़ा रहता है दोस्तों ये इस एच प्लस को ले लेता है माइनस, और यहाँ पर बन जाता है दोस्तों हमारा इस प्रकार से बेंजीन वलय, उस पर सी डबल बंध ओ एच। ठीक है, ये हमारा बेंजोइक अम्ल होता है। दोस्तों ये हमारी दो अभिक्रियाएं होती हैं जिसकी सहायता से हम ब्रोमोबेंजीन से बेंजोइक अम्ल बनाते हैं, उनकी क्रियाविधि को हमने यहाँ पर दर्शाया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारी ये क्रियाविधि समझ आई होगी कि ब्रोमोबेंजीन से बेंजोइक अम्ल किस प्रकार बनाते हैं। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।